पेश है राजस्थान के श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। श्री गंगानगर जिले की सूरतगढ़ पंचायत समिति के विकास अधिकारी विनोद कुमार रेगर द्वारा लाखों रुपए के घोटाले की जांच करने के लिए जिला मुख्यालय से एक टीम पंचायत समिति कार्यालय में पहुंची। जिला कलेक्टर के आदेश पर गठित जांच दल ने पंचायत समिति कार्यालय से संबंधित रिकॉर्ड जब्त कर लिया। इस मामले में बी डी ओ व संबंधित कर्मचारियों के बयान भी दर्ज किए गए। जिला कलेक्टर के आदेश पर सूरतगढ़ के उपखंड अधिकारी मनोज मीणा की अध्यक्षता में जांच दल गठित किया गया था। श्रीगंगानगर में लॉकडाउन के पहले से प्रॉपर्टी बाजार में मंदे होने का दावा किया जा रहा था, लेकिन पिछले कुछ दिनों के दौरान एक के बाद एक पांच नई कॉलोनियां लॉन्च की गई हैं। एक बार फिर कॉलोनाइजरों ने निवेशकों को सब्जबाग दिखाने की योजनाएं बना ली हैं। जानकारी के अनुसार हनुमानगढ़ रोड और बाईपास पर स्थित इन कॉलोनियों में भूखंडों के रेट भी तेजी वाले ही रखे गए हैं। कहीं तीस लाख रुपए में भूखंड मिल रहा है तो कहीं चालीस लाख में मकान बनाकर देने की चर्चाएं की जा रही हैं। अभी तक इस कॉलोनी के सभी भूखंडों का सौदा होने की पुष्टि नहीं हो पाई है। बताया जा रहा है कि जिन लोगों के पास एक से अधिक भूखंड है, वे अधिक कीमत के लिए कॉलोनाइजर के साथ मोल भाव कर रहे हैं। श्रीगंगानगर से दिल्ली के लिए रोडवेज बस को अभी नहीं चलाया जा सका है। हालांकि इसके लिए एक बार अनुमति जारी हो गई थी। सोमवार को पहली बस दिल्ली जानी थी, लेकिन राज्य सरकार ने रोक लगा दी। रोडवेज के यातायात प्रबंधक रवि पुनिया ने बताया कि हरियाणा से रोहतक तक दो बसें चलाई जा रही हैं। तीसरी बस दिल्ली के लिए शुरू होने से पहले ही रोक लग गई। पंजाब के लिए भी कोई बस नहीं जा रही। प्रदेश और जिले में छियालीस शेड्यूल पर बसें चल रही हैं। कोरोना के मामले कोरोना के मामले बढ़ने के कारण यात्री भार भी लगातार कम हो रहा है। निस्तारण नहीं होने की वजह से श्री गंगानगर के शहरी क्षेत्र के पुलिस थानों में कबाड़ बढ़ रहा है। नियमित निस्तारण के अभाव में थानों में माल खाने भी छोटे पड़ने लगे हैं। पुरानी आबादी कोतवाली, जवाहर नगर और सदर थानों में ऐसे वाहनों की तादाद बहुत ज्यादा है जो लंबे समय से मौजूद है। संपर्क करने पर एस एच ओ रणजीत सेवदा ने बताया कि अधिकांश वाहनों का निस्तारण न्यायालय से होता है। श्रीगंगानगर में स्वास्थ्य विभाग को कोरोना जांच के लिए बीकानेर भेजे गए एक हजार से अधिक सैंपल्स की रिपोर्ट का इंतजार है। ये एक हजार तिरसठ सैंपल पिछले तीन दिन के बताए जा रहे हैं। रिपोर्ट नहीं मिलने के कारण संबंधित व्यक्तियों और उनके परिजनों को भी चिंता सता रही है। P M O doctor K S Kamra ने बताया कि कल शाम तक नौ हजार छह सौ नवासी सैंपल लिए गए थे। इनमें से आठ हजार छह सौ बारह की रिपोर्ट आ चुकी है। एक हजार तिरसठ की रिपोर्ट का इंतजार है। जिले में अब तक संक्रमित रोगियों की संख्या इक्यानवे है। इनमें से सत्तावन स्वस्थ हो चुके हैं, तीन की मौत हो चुकी है। वर्तमान में एक्टिव केस इकतीस हैं। इनका जिला चिकित्सालय में उपचार चल रहा है। सैंपल लेने का सिलसिला लगातार चल रहा है।
श्रीगंगानगर जिला पुलिस की ओर से शुक्रवार को कांस्टेबल की परीक्षा का आयोजन किया गया। यातायात थाना प्रभारी कुलदीप चारण ने बताया कि इस परीक्षा के उत्तीर्ण कांस्टेबल को प्रकरणों की जांच के अधिकार मिल जाएंगे। इसके लिए पुलिस लाइन में दो पारियों में परीक्षा करवाई जा रही है। सुबह की पारी में तिरालीस कांस्टेबल ने परीक्षा दी, शाम को दूसरी पारी की परीक्षा होगी। श्रीगंगानगर में भारतीय ट्रेड यूनियन सीटू ने शुक्रवार को रेलवे स्टेशन परिसर में प्रदर्शन कर रेलवे के निजीकरण का विरोध जताया। सीटू के हर केवलदीप सिंह ने बताया कि भारतीय रेल आमजन को सस्ती और सुलभ सेवा उपलब्ध करवाती है। प्राइवेट हाथों में रेल सौंपने से मुनाफे के लिए किराए में भारी बढ़ोतरी होगी, जिससे आमजन की परेशानियां बढ़ेंगी, इसलिए रेलवे का निजीकरण रोका जाए। राजस्थान के मुख्य सचिव राजीव स्वरूप ने कहा कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण रोकने के लिए जारी गाइडलाइन की पालना नहीं होने पर संक्रमित रोगियों की संख्या लगातार बढ़ रही है। लोगों से समझाइश करके नियमों की पालना करवाओ, नियमों की अवहेलना करने वाले लोगों पर सख्त कार्यवाही की जाए। मुख्य सचिव आज प्रदेश के जिला कलेक्टरों, पुलिस अधीक्षकों सहित अन्य अधिकारियों से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि विशेषज्ञों ने राय दी है कि कोरोना संक्रमण रोकने के लिए गाइडलाइन की पालना नहीं होने के कारण ही लगातार रोगियों की संख्या बढ़ रही है। यह चिंता का विषय है। सरकार ने जागरूकता अभियान भी चलाकर लोगों को समझाने का प्रयास किया है, फिर भी लोग नहीं मानते तो सख्ती से कार्रवाई की जाए। रायसीनगर कस्बे में बुधवार रात लाखों की चोरी की वारदात करने के तीन युवकों को पुलिस ने राउंडअप किया है। ए एस पी अमृतलाल ने वारदात के बाद टीम गठित कर जांच शुरू की। आरोपी विनीत, कालिया और अंकुर को राउंडअप कर पुलिस पूछताछ कर रही है। नकदी सामान बरामद हो गया है। हनुमानगढ़ जिला चिकित्सालय में उपचार के दौरान लापरवाही मिली है। स्टाफ ने मृत युवक के भी ड्रिप लगा दी। परिजनों ने हंगामा किया तो पी एम ओ ने जांच का आश्वासन दिया। सूचना मिलने पर पुलिस भी पहुंची। गुरुवार शाम को परिजन टिब्बी निवासी गुलाब को इलाज के लिए चिकित्सालय लेकर आए थे। नर्स ने इंजेक्शन ड्रिप लगाई। आरोप है कि मौत के बाद भी गुलाब को ड्रिप लगा दी। हनुमानगढ़ की नोहर पुलिस ने सवा नौ लाख रुपए के गबन के मामले में मुकदमा दर्ज किया है। महेश कुमार ने पुलिस थाने में रिपोर्ट दी कि बीकानेर की तहसील लूनकरणसर निवासी अशोक कुमार के साथ उसने व्यापार शुरू किया था। अशोक ने व्यापारिक सौदे में सवा नौ लाख रुपए का गबन करते हुए करीब तीन लाख रुपए बकाया दिखाकर धोखाधड़ी कर ली। रायसीनगर के अमर शहीद बीरबल स्मारक में गुरुवार देर रात एक अनियंत्रित ट्रक घुस गया। इससे स्मारक की दीवारें बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। दुर्घटना में गनीमत रही कि किसी प्रकार की जनहानि नहीं हुई। स्मारक पास बनी झुग्गी झोपड़ियों में काफी लोग रह रहे थे। घटना के दौरान मौके पर मौजूद लोगों ने बताया कि ट्रक काफी तेज रफ्तार में था। सूचना मिलने पर रायसीनगर पुलिस भी मौके पर पहुंची और चालक को पुलिस थाने ले गई।
आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने मोबाइल ऐप से कोविड उन्नीस की सर्वे स्क्रीनिंग में राहत देने की मांग की है। शुक्रवार को अखिल राजस्थान महिला बाल विकास संयुक्त कर्मचारी संघ की जिलाध्यक्ष सीता स्वामी के नेतृत्व में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने श्री गंगानगर जिला कलेक्टर के मार्फत मुख्यमंत्री को भेजे ज्ञापन में बताया कि वे सैंतालीस सौ रुपए में स्मार्टफोन खरीदकर कैसे सर्वे स्क्रीनिंग करेंगी, इससे राहत दी जाए। श्री गंगानगर नगर परिषद की ओर से करीब एक माह से अरूट मार्ग पर मुख्य नाले की सफाई का काम करवाया जा रहा है। यह काम लगभग पूरा भी हो चुका है। अब केवल भाटिया पेट्रोल पंप के पास मुख्य चैम्बर से सिल्ट निकालने का काम चल रहा है, लेकिन पीछे काम पूरा होने के बावजूद चैम्बर कवर नहीं किए जा रहे। बांस लगाकर चैम्बर खुले छोड़ दिए गए हैं। इन चैम्बर्स के पास फेरो कवर भी पड़े हैं, फिर भी नगर परिषद वाले इन्हें चैम्बर के ऊपर रखवाने की जहमत तक नहीं उठा रही। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।